नमस्कार दोस्तों! प्रश्न आया है कि जीवन में अच्छे दिन कब आते हैं? सही वक्त कब आता है? सही समय कब आता है? जब सब कुछ परफेक्ट हो जाता है? तो चली आज इसी पर बात करते हैं. हर एक इंसान सही वक्त के इंदिजार में रहता है, सही समय के इंदिजार में रहता है, सही सिचुएशन के इंदिजार में रहता है. वो परफेक्ट सिचुएशन जब सब कुछ उसके अनुकूल हो, उसके फेवर में हो. और बच्पन से जवानी तक वो गुजार देता है. ये सोच के जब जवानी की अवस्था आएगी, तब सब कुछ उसके अनुकूल होगा, वो परफेक्ट सिच्विशन होगा, वो घरी ही अच्छे दिन की घरी होगी, और जब जवान होता है मनुश, तो फिर पैसे कमाने के चक्कर में फंस जाता है, वो 99 के चकर में फंस जाता ह कि और धन हो जाए, और धन हो जाए, कि चकर में फंस जाता है, कि इतना धन कमालें, ताकि बाद में फुरसत से उसे इंज्वाई करेंगे, ये इंदिजार में वो पूरा जवानी बिता देता है, और जब बुढ़ापा आता है, तो बुढ़ापा अपने में एक बिमारी होत और जब अंतिम घरी आती है, तो मनुष जो कमायोवा पैसा है, उससे भी सौदा नहीं कर पाता है, समय का. तो सही समय के इंदिजार में, मनुष अपना पूरा समय, पूरा जीवन व्यर्थ में गवा देता है, और वो आनंद, वो शान्ती उसे मिल नहीं पाता है, तो सही वक्त के इंदिजार में, सारा वक्त खतम हो जाता है, और वो सही समय से मुलाकात नहीं हो पाता है, मनुष का. क्यों? तो कि नासमझी में, अज्ञानता में, क्योंकि परफेक्ट सिचुएशन बाहर नहीं है, परफेक्ट सिचुएशन के पीछे भागने से परफेक्शन नहीं आता है, परफेक्शन तब आता है, जब आपके पास जो है, उसको आप समझते, उसको आप जानते, जो आपके पास है उसको समझ के उसको जान के ही मनुश perfection तक पहुँच सकता है perfection को पा सकता है ना कि perfection के पीछे भागने से perfection आता है समय इतना किमती है कि बड़े से बड़े लोग जो पूरा जीवन धन कमाने में लग जाते है जो करोरपती, अरबपती, वो भी अंतिम समय में समय का सौदा नहीं कर पाते हैं वो कमायवा पैसा उनका धरा का धरा रह जाता है, लेकिन वो समय को नहीं खरीद पाते हैं अगर ऐसा होता, तो धिरुभाई अंबानी, स्टीव जॉप्स और ना जाने कितने करोरपती अरपती धन से समय को खरीद लेते, लेकिन ऐसा होता नहीं है, किसी भी चीज से समय को नहीं खरदा जा सकते, गोई कि समय सबसे बहमुल है, वो अनमोल है, हमारे जीवन में समय ही विर्थी गवा देते हैं, इश्वर ने हमें समय दिया है, समय जैसा बहमुल चीज दिया है, यो आनंद में रहने के लिए, हर वक्त आनंद में रहने के लिए, लेकिन हम लोग समय को समझते नहीं है, जानते नहीं है, और समय को विर्थी गवा देते हैं, इसको समझने के ल एक धोबी नगर की ओड जा रहा था उसने गधे को देखा गधे को देखके उसे लगा कि कास ये गधा उसके पास आ जाए उसका हो जाए तो उसे कपड़े धोने में सहुलियत होगी वो जो कपड़े खुद लेके नदी के पास जाता है धोने के लिए अगर गधा आ जाए उसके पास गधा उसके पास एक हो जाए तो वो उसके उपर कपड़े लाद के नदी के पास जा सकता है और कपड़े धो सकता है तो वो इधर उधर देखने लगा उसे कोई भी आदमी नहीं दिखा उसका मालिक उसे नहीं दिखा तो वो समझा कि एक गधा लावारिस है और वो गधे को अपने साथ ले ली और लेते वे चलने लगा आगे और सबसे बड़ी बात है कि इस गधे के गले में एक पत्थर का माला था और उस पत्थर कोई मामूली पत्थर नहीं तब होती किमती था लेकिन धोबी उस पत्थर को पहचान नहीं पाया और उधरी से एक जोहरी गुजर रहा था वो गधे को देखा और गधे के गले में पत्थर लटके हुए को देखा और तुरंत वो पहचान गया कि ये पत्थर बहुत ही बहमुल है उसने धोबी से बात की कि ये गधे को मुझे दे दो वो धोभी बोला कि नहीं ये गधा बहुत ही महंगा है मैं इसे नहीं दे सकता हूँ तो जोरी ने बोला कि मैं इस गधी का मैं 5.000 रुपय तुमें दूँगा मुझे गधा दे दो धोभी के मन में यह आया कि यह तो गधा मुष्ट में मुझे मिला है और 5-6 रुपया भी मिल रहा है इसके बदले तो क्यों नहीं यह सौधा मंजूर कर लिया आ जाए क्योंकि यह सौधा घाटे का सौधा नहीं है और वो सौधा मंजूर कर लिया वो गधे को 5-6 रुपय में बेच दिया और मन ही मन बहुत ही खुश हो गया कि उसे 5-6 रुपया म मिल गया लेकिन जैसी वो आगे बढ़ता है कुछ दूर आगे बढ़ता है तो देखता है कि वो गधा फिर वहीं पे खड़ा है और जोहरी वहां नहीं था तो यह देखके उसे आश्चर हुआ कि कैसा पागल आदमी है कि पैसा भी दे दिया और गधा भी नहीं ले गया गधा छोड़ दिया कि लेकिन इस बार उस गधे में वो पत्थर की माला नहीं था लेकिन धोबी ये पहचान नहीं पाया तो हम लोग भी उसी धोबी की तरह हैं जो हमारे पास है, जो हमारे पास किम्ती चीज है, जो खाजाना भगवान देते हैं, जो इश्वर देते हैं, उसको हम लोग पहचान नहीं पाते हैं, और उसका सौधा बहुत ही सस्ते में कर देते हैं, समय, वक्त, जैसा किम्ती कुछ नहीं है, आप कितना ही पैसा कमालो, लेक और इश्वर ने हमें समय दिया है, हमें वक्त दिया है जीने के लिए, हर वक्त आनंद में रहने के लिए, दुख में जीने के लिए समय नहीं दिया गया है, इसलिए हमें समय को समझना होगा, समय को जानना होगा, समय कितना किम्ती है, हर वक्त हम आनंद में कैसे जीए, यह हम यह हमें सीखना होगा, यह हमें जानना होगा, तो समय सही नहीं आएगा, जब तक हम खुद सही नहीं होगे, समय तभी सही होगा, जब हम सही होजाएं, हम जब सही बन जाएं, तब हमारे लिए कोई भी समय सही हो जाएगा, लेकिन अगर हम गलत हैं, तो समय भी हमारे लिए ग यह ऐसा ही हुआ जैसे, अगर हमारे चेहरे पे धूल लगा हुआ है, तो हमारा प्रतिभिम्ब जो आएने में बनेगा, वो भी सही नहीं होगा। अग्यानता, अहंकार खतम हो जाए। जब तक मन में विकार है, अग्यानता है, तब तक हमारा समय सही नहीं होगा, हमारे दिन अच्छे नहीं होगे, हमारा प्रिस्तिती अच्छा नहीं होगा। और जब मन साफ हो जाता, मन अच्छा हो जाता है, तब हमारी प्रिस्तिती भी अच्छी हो जाती है। प्रिस्तिती हमारे मनुस्तिती पे अधारित होता है। हमारा मनुस्तिती कैसा है, उसी पे हमारा प्रिस्तिती निर्भर करता है। और हम सही कब होंगे? जब हम आत्मा के भाव में जिएंगे। जब हम मूल स्वरूप में आ जाएंगे। जब तक हम शरीर के भाव में जिएंगे, तब तक हम अंकार में जिएंगे। तब तक हम सीमा के भाव में जिएंगे, सीमा ही बंधन है, सीमा को ही expectation होता है, तोगे सीमा imperfection है, imperfection में ही expectation होता है बाहर से, पूनता के लिए सीमाही बंधन है और जब तक हम बंधन में जियेंगे जब तक हम शरीर के भाव में जियेंगे तब तक हम सही नहीं जियेंगे और हमारा जीवन सही नहीं होगा हमारा समय सही नहीं होगा हमारा वक्त सही नहीं होगा और जब हम आत्मा के भाव में आ जाएंगे कि हम कौन है हम आत्मा है आत्मा कौन है असीन, अनन्त, पूर्ण, अद्वैत उस भाव में अगर हम आ जाते हैं तब हम पूर्णता में जिएंगे मुक्ती में जिएंगे, बंधन में नहीं जिएंगे और पूनता में एक्सपेक्टेशन होता ही नहीं है Perfection is the end of expectation from outside Perfection में आपका expectation, अपेक्षा समाप्थ हो जाता है वही पूनता है जब तक expectation होगा, तब तक आप सही नहीं हुए है तब तक आप अंकार में जी रहे हैं चरीर के भाव में जी रहे हैं अभाव में जी रहे हैं, बंधन में जी रहे हैं और जब आप आत्मा के भाव में आ जाते हैं तब आप परमशांति परमानंद के वस्था में आ जाते हैं आप सही हो जाते हैं और जब आप सही हो जाते हैं आपके लिए हर समय, हर काल सही हो जाता है पर एक्जामपल उधारन के लिए भगवान राम की जीवन में बहुत ही प्रतिकूल परिस्थिती आया लेकिन वो हर परिस्थिती में अनुकूलता से जीए क्यों? क्योंकि उनका मन साफ था आत्म स्थित था, स्थित प्रग्य थे वो, आत्म ज्यानी थे, जीवन मुक्ता थे और जीवन मुक्ता वो होता है जो मुक्त होके जीवन जीता है मुक्त मतलब आत्मा के भव में जीना जो आत्मा के भाव में जीता हो, पूनता में जीता हो, परफेक्शन में जीता हो, वहाँ पे एक्सपेक्टेशन नहीं होता, वहाँ परस्थिती पे आप डिपेंडेंडन नहीं रहते हो, आपका आनन्द परस्थिती पे आधारित नहीं होता, आपका आनन्द आपके स्वैम मे में होता है, आपके आत्मिस्थित होने में होता है, फिर आप आनंद के गुलाम नहीं होते हैं, आनंद के पीछे नहीं भागते हो, म्रिग त्रिष्ना में नहीं फसते हो, लेकिन जब आप अहंकार में जीते हो, शरीर के भाव में जीते हो, तब आप इंपर्फेक्शन में जी जीते हो, तब आप expectation में जीते हो, तब आप आनंद के गुलाम बन के जीते हो, आनंद के पीछे भागते हो, और कोई भी समय आपके लिए सही नहीं होता है, और वही रावन के साथ हुआ, रावन के पास सभी संसाधन था, सोने का लंका था, सब कुछ था उसके पास, फेमली था, इतना बड़ा राज्य था, लेकिन मन में शांती नहीं था, अधुरापन था, क्योंकि वह आंकार में जी रहा था, वह शरीर के भाव में जी रहा था, वह आत्मा के भाव में नहीं जी रहा था, वह जीवन मुक्ता नहीं था, वह पंडि पंडित और ज्यानी में बहुत बरा अंतर है। आप सास्त्र को रट लिये हैं तो आप पंडित कहलाएंगे लेकिन जिससे सास्त्र निकलता है वो ज्यानी होता है। आत्मबोध से वो सास्त्र निकलता है। ज्यानी राम थे। जो आप विस्तित थे। तो रावन का क्या हुआ। इतना सब कुछ होने के बाद भी वो डर और लालच में ही जिया। वो बंधन में ही जिया। उसका सारा कर्म बंधन में निकला। बंधन में ही सारा कर्म वो किया। राम की जीवन में प्रतिकूल परिस्तिती होने के बाद भी उसे वो अनुकुल बना दिये क्योंकि उनकी मनुस्तिती सई हो गई थी, वो सई हो गए थे इसलिए वो हर वक्ट आनन्द में ही जीए तो कि उनका आनन्द परिस्तिती पे आधारित नहीं था किसी चीज प्याधारित नहीं था वो आत्मा के आधारित था तो जीवन हर पल आनंद में जीने के लिए मिला है आनंद को भूत और भविश में ढूनिने से आनंद नहीं मिलता है वो म्रिग प्रिश्ना है आनंद living in the present वर्तमान में ही मिलता वर्तमान में ही जो आनंद पालिया वही मुक्त हो गया और वो कैसे मिल सकता हूँ आत्म बोध से मिल सकता है जब तक हमारे पास है उसे हम पहचानेंगे नहीं जानेंगे नहीं तब तक हम perfection पूनुता को पा नहीं सकते हैं सारा खेल ही अज्ञानता का है अग्यानता में ही मनुष के पास अगर खजाना भी होता है तो उसे वो जान नहीं पाता है उसे पहचान नहीं पाता है उसे वो उपयोग में नहीं ला पाता है और जीवन भर वो अंधकार में ही जीता है गरीबी में ही जीता है ज्यान आ जाये तो वहीं पूनता आ जाता है क् कि उसके पास सबसे बड़ा खाजाना है, वो आनन्द है, जो वो ढून रहा है बाहर, वो उसके अंदरी है, वो खुद आनन्द है, जिसे वो बाहर ढून रहा है, वो अपने आपको समझा नहीं, जाना नहीं, उसलिए वो दर-दर भटक रहा है, जैसे कोई गोल्ड चेन पहना हुआ है, और भूल गया, तो क्या करेगा, वो बाहर ढूनेगा, वो बाहर कहीं भी ढून ले, उसे वो मिलेगा ही नहीं, क्योंकि वो गलत डिरेक्शन में ढून रहा है, जो उसके पास ही है, वो बाहर ढून रहा है, बाहर ढूनना अज्ञानता की निशानी है, अज्ञानता में मनुष बाहर ढूनता है, और पुरा समय नस्ट कर देता है, जो खुशी, जो आनंद उसके पास ही है, वो बाहर ढूनता है, वो इंद्जार में रह जाता है, पुरा समय निकाल देता है, और उसे वो मिल नहीं पाता है, वो पुरा समय को वो सस्ते में स्वधा कर बैठता है, लेकिन वो आनंद उसे मिल नहीं पाता है, क्यों? तो कि अज्ञानता के कारण तो ज्ञान से ही मनुष समय को सही बना सकता है, आत्म बोध से ही मनुष परिस्तिती को सही बना सकता है, अच्छे दिन को ला सकता है, नहीं तो कोई भी दिन अच्छे नहीं होंगे, जब तक आत्म बोध नहीं होगा, जब तक हम सही नहीं होगे, तब तक हमारा प्रतिविम्ब आइने में सही नहीं होगा तो सही हमें होना है, जब हम खुद सही हो जाते हैं, तो हमारा प्रतिविम्ब भी सही दिखने लगता है तो सारा खेल मनुस्तिती का है मनुस्तिती अगर सही है तो समय भी सही हो जाता है परिस्तिती भी अनुकूल हो जाता है और अगर मनुस्तिती सही नहीं है तो अनुकूल परिस्तिती भी प्रतिकूल हो जाता है रावन की तरह रावन की प्रस्तिती अनुकूल थी भौतिक संसाधन से संपन था रावन लेकिन प्रतिकूल हो गया क्यों कि मनुस्तिती सही नहीं था मनुस्तिती साफ नहीं था डर और लालच में जी रहा था अंकार में जी रहा था शरीर के भाव में जी रहा था अपूनता में जी रहा था बंधन में कर्म कर रहा था डर और लालच में कर्म कर रहा था और वहीं दूसरी ओर राम आत्म बोध में कर्म कर रहे थे प्रतिकूल प्रस्तिती होने के वावजुद वो अनुकूल हो गया क्यों? क्योंकि उनके मनुस्तिती सही था, साफ था, आतिस्तित था बंधन में कर्म नहीं था, वो मुक्ती की अभिवेक्ती था तो समय सही हम खुद बनाते हैं, कैसे खुद सही होके? ज्यान से, आत्मबोद से, आत्मबोद से ही हम अपना समय सही बना सकती वक्त को आनंद में बना सकते हैं जीवन सेलिब्रेशन बना सकते हैं, उत्सव पूर्ण बना सकते हैं इतना महत्पूर्ण जीवन नस्ट करने के लिए नहीं मिला है, आनंद में जीने के लिए मिला है हर वक्त, हर समय आनंद में जीने के लिए मिला है, वो आनंद के पीछे भागने के लिए नहीं मिला है, आनंद में जीने के लिए मिला है वर्तमान में ही आनंद है, आप आनंद हो जाओ, उसके बाद कर्म करो, वो एक प्ले होगा, वो एक लीला होगा लेकिन जब आप आनन्द के लिए कर्म करोगे तो बंधन में किया गया कर्म होगा वही बंधन है, वही दुख है जो आप भाग रहे हो आनन्द के पीछे पुरा समय नस्ट हो जाता है लेकिन वो आनन्द मिल नहीं पाता है क्योंकि आनन्द बाहर ही नहीं वो मिर्ग तृष्णा है वो अभास होता है कि बाहर है लेकिन बाहर है नहीं आपके पास ही है जो आप भूल गए हो और गुरु वही याद दिलाता है जैसे हनुमान जी अपने आपको भूल जाते थे कि वो कौन है तो जामवन्त उन्हें याद दिलाते थे कि तुम कौन हो उसी तरह मनुष अपने आपको भूल जाता है कि वो कौन है उसके पास क्या है और गरीबी में जीने लगता है अपून आते हैं और गुरु जामबंद की तरह मनुष्ट को जगाते हैं कि तुम विराठ हो तुम पूर्ण हो तुम अपने आपको पहचानो तुम अपने आपको जानो तुम बहार कितना भटक लोगे तुम्हें वो पूर्णता नहीं मिलेगा तुम ही पूर्ण हो, तुम ढून गलत जगह रहे हो, सही जगह पर ढूनने से ही वो चीज मिलता है, गलत जगह पर ढूनते रह जाओगे, वहाँ पर वो चीज मिलेगा नहीं, तुम अपने आप में ढूनो, तुम अपने आप को जानो कि तुम कौन हो, तुम पूर्ण हो, तुम सचित आनंद हो, वही वक्त मनुष्का सही हो जाता है, आत्म बहुत सही मनुष्का जीवन सुधर सकता है, सही हो सकता है, आनंद में हो सकता है, तो यही है बाकी अगर आपको कोई भी question हो तो आप भी चक comment section में पूछ सकते हैं और अगर वीडियो अच्छा लगे तो like, comment और share ताकि और लोगों तक वीडियो पहुंच सके और और लोग भी आपके द्वारा लाभानित हो सके Thank you, have a nice day, प्रणाम